कौन सा अभिक्रिया है? फ्रैंकलैंड अभिक्रिया, नहीं फ्रैंकलैंड अभिक्रिया। चलिए आज इस अभिक्रिया के बारे में क्या करेंगे ना बाबू, आप लोग को बतलाएंगे। तो बच्चा पार्टी आप लोग कैसे हो? बढ़िया हो? चलिए बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। आप लोग को बढ़िया रहना है, खुश रहना है, बिंदास रहना है, बस थोड़ा सा पढ़ाई पर ध्यान देना है। क्यों ध्यान देना है बाबू? इसलिए ध्यान देना है क्योंकि अब Board Exam जो है ना बहुत करीब है। फरवरी में आप लोग का Board Exam होने वाला है, तो लगभग चार महीना बचा हुआ है। अब नहीं पढ़ेंगे तो फिर गड़बड़ा जाएगा रिजल्ट, हम लोग का अच्छा रिजल्ट नहीं बन पाएगा। तो इसलिए जो है अब हम लोग को पढ़ाई पर ध्यान देना होगा। और देखो बाबू, प्रत्येक सब्जेक्ट पर ध्यान दो, ठीक है, तभी रिजल्ट आपका बढ़िया बनेगा। पता चला कि आप दिन भर Chemistry पढ़ रहे हो, मैथ नहीं बना रहे हो, मैथ पढ़ रहे हो तो फिजिक्स नहीं पढ़ रहे हो। सभी सब्जेक्ट पर क्या करना है, समान रूप से क्या करना है, आप लोग को ध्यान देना है, ठीक है। सब में जो है आप लोग को अच्छा नंबर उठाना है, तभी आपका रिजल्ट जो है 400 प्लस होगा। पता चला मैथ दिन भर पढ़ रहे हैं, फिजिक्स गोल, Chemistry गोल, ठीक है, Chemistry में आप पांच भर नंबर लाओगे, फिजिक्स में पांच भर, मैथ में आप नब्बे नंबर ले आओ, तो फिर आपका रिजल्ट बढ़िया नहीं बनेगा बाबू, 400 प्लस नहीं कर पाओगे। इसलिए जो है सभी सब्जेक्ट पर क्या करना होगा, आपको ध्यान देना होगा। जो भी सर आप लोग को बोलते हैं क्लास में, आप जहाँ पे क्लास करते हो, सर यदि आप लोग को बोल रहे हैं कि बाबू ये सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर लो, ये वाला इंपॉर्टेंट है या वो वाला इंपॉर्टेंट है, इस पर ज्यादा ध्यान दो, उन सारे क्वेश्चन पर ज्यादा ध्यान देना आप लोग को, क्योंकि अब समय कम है। Question very very important question पर आप लोग को ज्यादा ध्यान देना है। सर जो भी आप लोग को बोलते हैं या क्लास में जो भी एच डब्ल्यू आप लोग को मिलता है या सी डब्ल्यू मिलता है, उनको आप पूरी ईमानदारी से कीजिए। और घर में भी अपना सेल्फ स्टडी कीजिए, कम से कम तीन चार घंटा, नहीं करेगा तो फिर गड़बड़ा जाएगा, ठीक है। चलिए, तो कुछ बच्चों कुछ बच्चों का कमेंट आया हुआ है, उन सारे बच्चों का हम क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा कमेंट पढ़ लेते हैं, ठीक है। चलिए, सोहेल है, हाय सर, चलिए ठीक है, हाय बाबू। रंजन है, हेलो सर, आप कैसे हैं? हाँ बाबू हम बहुत बढ़िया हैं। चलिए ठीक है, कम से कम बच्चा लोग तो पूछता है ना कि सर कैसे हैं, बहुत बढ़िया है, आप कैसे हो बाबू? चलिए कमेंट कीजिए। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए बहुत सारा बच्चा का कमेंट आया हुआ, हाय हेलो सर कैसे हैं, आप कहाँ से हैं? सर हम मिर्जा चौकी साहेबगंज जिला झारखंड से हैं, ठीक है बाबू। चलिए सर मैथ का भी क्वेश्चन कराइए। हाँ बाबू जरूर कराएंगे। चलिए ठीक है, फटाफट आप लोग कमेंट कीजिए, इसी तरह कमेंट किया करना बाबू। और देखो जो जिन बाबू का या जिन बच्चों का जो है हम कमेंट नहीं पढ़ पाते हैं ना, उन बाबू या उन बच्चों से मेरा थोड़ा सा जो है रिक्वेस्ट होगा कि आप लोग गुस्सा ना नहीं, कुछ बच्चा जो है गुस्सा आ जाता है, उनका एक कमेंट आया हुआ है, सर आप मेरा एसएमएस नहीं पढ़ते हैं। नहीं बाबू ऐसा कुछ नहीं है, हम सारा का पढ़ने का प्रयास करते हैं, सबका पढ़ेंगे वीडियो लॉन्ग हो जाएगा और आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा। हम भी चाहते हैं ना कि वीडियो शॉर्ट हो, ठीक है, तो आप भी चाहते हो कि वीडियो शॉर्ट बने, लॉन्ग होगा आप खुद नहीं देखोगे, ठीक है। तो सब बच्चा का कमेंट पढ़ेंगे ना बाबू तो वीडियो क्या हो जाएगा, लंबा हो जाएगा ना, बड़ा हो जाएगा और थोड़ा आप लोग को अच्छा नहीं लगा, इसलिए जिनका पहले आ जाता है कमेंट हम उन बाबू का पढ़ ले, यानी उन बच्चों का पढ़ लेते हैं, ठीक है।
तो बार बार हम बाबू बोलते हैं ना तो बुरा मत मानना, मेरा मुंह में बैठ गया बाबू बाबू, ठीक है। इसलिए ऑफलाइन क्लास में बार बार हम बाबू बाबू बोल के जो है ना मेरा मुंह में बैठा हुआ है, सबको हम बाबू ही बोलते हैं। तो आप लोग को भी बाबू यदि बोल रहे हैं तो अच्छी बात है। तो आप लोग जो है कुछ बच्चा को जो है एलर्जी होता है बाबू से, तो आप लोग को नहीं ना हो रहा है। चलिए कमेंट कीजिए तो नहीं सर अच्छा लगता है हमको, आप बोलिए हमको बाबू, चलिए ठीक है, अच्छी बात है। हाँ सर कोई दिक्कत नहीं, आप बाबू बोल सकते हैं। चलो बहुत सारा बच्चों का कमेंट है, बहुत सारा बच्चा है सपोर्ट में, चलिए अच्छी बात है। तो चलिए आज आप लोग का जो है फ्रैंकलैंड अभिक्रिया है और यह अभिक्रिया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है, 2024 लिखा हुआ है, 2024 board exam के लिए, ठीक है। और आज का वीडियो जो है Class -12 के विद्यार्थियों के लिए है। और आज की वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, 12th organic chemistry का एक अभिक्रिया है, एक रिएक्शन है जिनका नाम क्या है, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया, ठीक है, फ्रैंकलैंड रिएक्शन। तो इस रिएक्शन के बारे में आप लोग को क्या करेंगे, इस वीडियो में आप लोग को बतलाएंगे। तो आप लोग को करना कुछ नहीं है, हम जो बोलेंगे उनको ध्यान से सुनना है, उसके बाद जो है इनको अच्छी तरीका से कॉपी में लिख लेना है और उनको बार-बार प्रैक्टिस करना है, ठीक है। चलिए देखिए कुछ है नहीं, पूरा इजी है, पूरा सरल भाषा में हम लिख दिए हैं। क्या लिखे हैं, जब एल्किल फ्रैंकलैंड अभिक्रिया का परिभाषा डिफिनेशन यहां पे लिखा हुआ है। जब एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड का फॉर्मूला क्या होता है आप सबको मालूम है, यहां पे हम लिख देते हैं आर सिंगल बॉन्ड एक्स। ये आर सिंगल बॉन्ड एक्स किसका सूत्र है, एल्किल हैलाइड का, ठीक है। जब एल्किल हैलाइड जस्ता धातु, जस्ता धातु, जस्ता यानी जिंक धातु, ठीक है, यहाँ पे जिंक का संकेत क्या होता है, जस्ता का संकेत क्या होता है, जेड एन, और जेड एन क्या आपका धातु है। तो जब एल्किल हैलाइड जस्ता धातु के साथ, ठीक है, किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में, ठीक है, शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्या करता है, अभिक्रिया। तो अभिक्रिया करता है तो अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या बनता है, एल्केन बनता है। इसी अभिक्रिया को क्या कहते हैं, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहते हैं। कितना आसान है परिभाषा, कुछ है, हाँ, कुछ है बोलो। जब एल्किल हैलाइड जस्ता धातु के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया करके एल्केन बनाते हैं तो इस अभिक्रिया को हम फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहते हैं। देखो कुछ नहीं है बाबू, आप ध्यान से मेरा बात को सुनोगे आपको 100% बोलते हैं, सुन के याद हो जाएगा। जब एल्किल हैलाइड जस्ता धातु के साथ किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, एल्केन बनाते हैं। इसी अभिक्रिया को क्या कहते हो, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहते हो। वही चीज यहां पे लिखा हुआ है, एल्किल हैलाइड किसके साथ, जस्ता धातु के साथ। एल्किल हैलाइड किसके साथ, जस्ता धातु के साथ। किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर की उपस्थिति में। क्या करेगा, अभिक्रिया करेगा। क्या बनेगा, एल्केन बनेगा। तो इस अभिक्रिया को क्या कहोगे, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहोगे। हो गया परिभाषा, कितना आसान है, कुछ है कुछ नहीं है, याद हो गया वो, हो गया होगा आप लोग को, ठीक है।
जब एल्किल हैलाइड जस्ता धातु के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया करके एल्केन बनाते हैं तो इस अभिक्रिया को बबुआ हम क्या बोलते हैं? फ्रैंकलैंड अभिक्रिया बोलते हैं या फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहते हैं। कितना आसान है। चलिए, हाँ सर आप झकास पढ़ाते हैं सर, याद हो गया सर, गर्दा, बाप रे बाप, बहुत सारा बच्चों का जो है कमेंट आ रहा है, तो वही हम हल्का फुल्का पढ़ रहे हैं, ठीक है। झकास कोई बोल रहा है, गर्दा बोल रहा है, ठीक है सर आप आग लगा दी है यार, कहाँ आग लगा, आग लगा हुआ है बताओ, हम तो समझा रहे हैं, बच्चा लोग बोला आग लगा दिए आप, क्या गजब गजब तुम लोग बात बोलते हो। ठीक है, बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको जब जो मन आए आप बोल सकते हो। आग लगा दिए तो मतलब आग लगाना मतलब उसको समझ में आ गया, वो बहुत उत्साहित है कि ये वाला अभिक्रिया समझ गए सर, तो कोई दिक्कत नहीं, आप जो वर्ड बोलोगे आप बोल सकते हो, बस ऐसा वर्ड बोलना ताकि हमको भी अच्छा लगे और आपको भी अच्छा लगे, जो वीडियो देखे उनको भी अच्छा लगे, ठीक है। चलिए अच्छी बात है। चलिए बहुत सारा बच्चों का कमेंट आया है सर बिल्कुल समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए एक बार और सुन लीजिए, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया किनको कहते हैं, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया का परिभाषा आप कैसे लिखोगे, लिखोगे जब एल्किल हैलाइड की, जब एल्किल हैलाइड जस्ता धातु के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में अभिक्रिया करके एल्केन बनाते हैं, उस अभिक्रिया को फ्रैंकलैंड अभिक्रिया कहते हैं। ये इनका परिभाषा हो गया, ये इनका डिफिनेशन हो गया। अब इनका रासायनिक समीकरण को लिख देते हैं। चलिए रासायनिक समीकरण को भी हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो एल्किल हैलाइड का सूत्र क्या होता है, एल्किल हैलाइड का आर सिंगल बॉन्ड एक्स होता है। लिख दिया यहाँ पे जस्ता धातु, यानी जस्ता धातु का संकेत क्या होता है, जेड एन होता है, ठीक है। इन दोनों का रिएक्शन किसकी उपस्थिति में कराओगे, एरो के ऊपर हम शुष्क ईथर लिख देंगे, क्योंकि इनकी उपस्थिति में इन दोनों का, इन दोनों का इनकी उपस्थिति में रिएक्शन होगा, अभिक्रिया होगा, उत्पाद में आपको एल्केन मिलेगा। एक बात याद रखना, यहाँ पे जेड एन का एक परमाणु है, एक जेड एन दो एक्स से लेकर आसानी से निकल सकता है, ठीक है, दो हेलोजन को लेकर के आसानी से निकल सकता है। यहाँ जेड एन है, ये, ये एक जेड एन दो एक्स को लेकर आसानी से निकल सकता है और इसको दो एक्स चाहिए, तो इसी कारण एल्किल हैलाइड का दो अणु लेंगे तो एक ठो और लेना पड़ेगा, R single bond X, R single bond X. तो एल्किल हैलाइड का कितना अणु लिए, दो अणु। अब इन दोनों का रिएक्शन होगा शुष्क ईथर की उपस्थिति में, तो ये जेड एन इन दोनों एक्स को लेकर यहां से जेड एन एक्स टू के रूप में बाहर, ठीक है, यहां से जेड एन इन दोनों एक्स को लेकर जेड एन एक्स टू के रूप में यहां से निकल गया, बचा क्या, ये आर, ये आर बचा, ये दोनों आर आपस में जुड़ जाएंगे और बन जाएंगे एल्केन। ये किसका सूत्र है, एल्केन का सूत्र है। आर सिंगल बॉन्ड आर, दोनों एल्किल समूह जुड़ गया, आर, आर का मतलब क्या होता है, एल्किल समूह, ये दोनों एल्किल समूह आपस में जुड़कर एल्केन का क्या किया, निर्माण किया। तो ये रासायनिक समीकरण को इस तरह से आप लिख दोगे आप, ठीक है। तो देख लीजिए, ये आपका एल्किल हैलाइड का दो अणु लिए, इसलिए लिए क्योंकि एक जेड एन को दो एक्स चाहिए, इसलिए दो एल्किल हैलाइड का हम क्या किए हैं, यहाँ पे अणु लिए हैं। जब शुष्क ईथर की उपस्थिति में इन दोनों का रिएक्शन होगा तो यह Zn ये दोनों X को लेकर ZnX2 के रूप में यहाँ से निकला और ये दोनों एल्किल समूह आपस में जुड़ा और आपको मिल गया क्या, एल्केन मिल गया। इस प्रकार से क्या करोगे, इस समीकरण को भी लिख दोगे, ठीक है। कितना आसान है फ्रैंकलैंड अभिक्रिया बाबू, ठीक है, पूरी ईमानदारी से इनको कंप्लीट कर लेना, ठीक है। चलिए अच्छी बात है सर, आप बहुत झकास समझाते हैं सर, आप बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं सर, आप लाइव क्लास कराइए, ठीक है बाबू, कोशिश करेंगे, ठीक है। बस आप लोग का सपोर्ट होना चाहिए, सपोर्ट रहा तो जल्दी बहुत कुछ करेंगे, ठीक है। आप लोग बहुत अच्छे हो बाबू, बस आप लोग थोड़ा सा मेहनत करना और कमेंट में जो है यानी कमेंट में ज़रूर बतलाना कि आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। और जो बबुआ हमारे चैनल पे यानी जो बच्चा या जो बच्चा या जो बाबू हमारे चैनल पे नए हो, जो वीडियो देख रहे हो, उन बाबू से मेरा थोड़ा सा रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के विनती है कि आप चैनल को क्या कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। और आज की वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। जो बाबू नए हो उन बाबू से रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करना। तो जो जो बाबू अब तक लाइक नहीं किए हो, मेरा उन बाबू से रिक्वेस्ट है, यानी उन बच्चों से मेरा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जरूर लाइक कर लेना, ठीक है। चलिए धन्यवाद।